Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए आपको जो Fande चाहिए होंगे वो छः के मल्टीपल से होंगे, यानी कि छः Fande, छः Fande, छः Fande, इसी तरह से छः छः फंदों के मल्टीपल से आपने Fande लेने हैं और प्लस दो Fande एक्स्ट्रा रखेंगे एस स्टिच के लिए। और ये जो design है ये दस रॉ का design है। तो चलिए फ्रेंड बनाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर चौदह Fande लिए हैं, बारह Fande इसके छः के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार छः छः Fande लिए हैं तो बारह Fande हो गए, प्लस दो Fande एस स्टिच के लिए लिए हैं तो चौदह Fande हो गए। नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली हैं। आप जो भी बॉर्डर बनाना चाहें वो नीचे से बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे और इस सारी रॉ को उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। पहली रॉ है और सीधी साइड है, इसे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। एस स्टिच सीधा बुन लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रॉ रॉन्ग साइड, इस रॉ में सभी Fande उल्टे उल्टे बना लेंगे। एस स्टिच भी उल्टा ही बनाएंगे। अब देखिए ये हमारी तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो Fande सीधे बुनेंगे, एक दो। अब दो बार एक Fande के तीन Fande बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से पहले सीधा बुनेंगे, इस Fande को थोड़ा सा लूज ही रखेंगे। वन जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री, फिर से एक बार एक Fande के तीन Fande बनाएंगे, वन जाई डालेंगे, टू, सीधा बुनेंगे, थ्री, दो Fande सीधे, एक दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो Fande सीधे बुने, दो बार एक Fande के तीन Fande बनाए, एक दो, दो Fande सीधे। ये छः फंदों का पैटर्न है। देखिए दो चार छः। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए दो Fande सीधे, एक दो, दो बार एक Fande के तीन Fande बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन जाई डालेंगे, टू, सीधा बुनेंगे थ्री, फिर से एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे, वन, जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एस स्टिच बचेगा, सीधा बना लेंगे। तो हमारी तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी row wrong side, S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो। अब दो बार तीन तीन फंदे स्लिप करेंगे। ये देखिए एक फंदे के जो तीन फंदे बनाए थे उसको स्लिप करेंगे, एक और दो, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, तीन फंदे दो बार स्लिप किए, एक, दो, दो फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदे स्लिप करेंगे दो बार, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो। एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। चौथी रॉ कंप्लीट हो गई है। पांचवी रॉ और सीधी साइड एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब देखिए ये आगे के दो फंदे और ये तीन फंदे, टोटल पांच फंदे हैं। इनको ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को, आगे की तरफ से ये तीन फंदे आगे लेकर जाएंगे और पीछे की तरफ से आगे वाले दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे और आगे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। अब ये तीन फंदे और दो फंदे, पांच फंदे हैं, इसको राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लाएंगे और आगे वाले तीन फंदे फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे। अब दो फंदे सीधे, एक, दो और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से। तो देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और तीन फंदों का एक फंदा बनाया, दो फंदे सीधे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए और दो फंदे सीधे बुने, तीन फंदों का एक फंदा बैक लूप से बुना। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट। तो देखिए दो फंदे लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे और पीछे वाले तीन फंदे आगे लेकर आएंगे। अब आगे की साइड से तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। अब पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट, पीछे की साइड से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे फ्रंट लूप से। अब दो फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे। तो देखिए एस स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एस स्टिच है, सीधा बना लेंगे। पांचवी रॉ कंप्लीट हो गई है। छठी रॉ रॉन्ग साइड, इस रॉ में सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे।
स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। अब देखिए सातवीं रो है और सीधी साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे। तो देखिए पहले इस तरह से सीधा बुनेंगे, लूज ही रखेंगे फंदे को, वन जाई डालेंगे टू, फिर से सीधा बुनेंगे थ्री। अब चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। फिर से एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे तो एक बार सीधा बुनेंगे वन, जाई डालेंगे टू, सीधा बुनेंगे थ्री। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदे के तीन फंदे बनाए, चार फंदे सीधे बुने, फिर से एक फंदे के तीन फंदे बुने। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे, एक, जाई डालेंगे दो, सीधा बुनेंगे तीन, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, एक फंदे के तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो और तीन। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एज स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। अब ये हमारी आठवीं रो है, रॉन्ग साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब ये तीन फंदे हैं, तीन फंदों को स्लिप कर लेंगे, धागे को आगे ही रखना है, चार फंदे उल्टे बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे रखेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे स्लिप किए, चार फंदे उल्टे बनाए, तीन फंदे स्लिप किए। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, तीन फंदे स्लिप करेंगे। लास्ट में एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। आठवीं रो कंप्लीट हो गई है, नौवीं रो है और सीधी साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब पांच फंदे, तीन फंदे, एक फंदे के तीन फंदे बनाए थे और दो फंदे, पांच फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। पीछे की साइड से दो फंदे आगे लेकर जाएंगे और आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे। अब दो फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब पांच फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, ये देखिए, ये तीन फंदे बैक लूप से पीछे सॉरी दो फंदे लेकर लेकर जाएंगे और पीछे वाले तीन फंदे आगे लेकर आएंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। आगे की साइड से दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए, यहाँ पर हमने पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए, दो फंदे सीधे बुने, तीन फंदों का एक फंदा बनाया, पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए, तीन फंदों का एक फंदा बनाया, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। पांच फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, twist to left, back loop से दो फंदे आगे लाएंगे, आगे वाले तीन फंदे पीछे लेकर जाएंगे। अब दो फंदे सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बैक लूप से बनाएंगे। और पांच फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू राइट, तीन फंदे आगे लेकर आएंगे, आगे वाले दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे और तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे आगे की साइड से, दो फंदे सीधे, एक, दो। तो यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एस सीधा बना लेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए दसवीं रो है रॉन्ग साइड, इस रो में सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। एस स्टिच भी उल्टा ही बनाएंगे। तो देखिए दसवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे, यानी कि फर्स्ट रो सारे उल्टे उल्टे फंदे बनाएंगे। ऐसे ही बार बार इसकी one to ten row repeat करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई पैटर्न्स के साथ। Till then bye bye friend.